हेलो दोस्तों, मैं डॉक्टर Animesh प्लास्टिक सर्जन आप सभी का अपने यूट्यूब चैनल SURGERYONLINE पर स्वागत करता हूं। दोस्तों, इस video में हम बात करेंगे gallbladder stone के बारे में और CBD stone के बारे में। यूजुअली क्या होता है, gall bladder में stone बनता है और वो नीचे आ जाता है CBD में, जो CBD को ऑब्स्ट्रक्ट करता है और उसी वजह से बाइल फ्लो ऑब्स्ट्रक्ट हो जाता है CBD में, बाइल का प्रॉपर फ्लो नहीं हो पाता है कॉमन बाइल डक्ट से और पेशेंट को जॉन्डिस जैसे सिम्टम शुरू हो जाते हैं। तो इसका इलाज क्या करते हैं, कैसे करते हैं, वो इस video में डिस्कस करने वाला हूं। तो चलिए video को शुरू करने से पहले चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, video को लाइक कीजिए और शेयर कीजिए ताकि सभी को जानकारी मिले। तो दोस्तों, सभी को पता है gall bladder में अगर stone हो जाता है तो उसे हम लैप्रोस्कोपिक cholecystectomy से इलाज करते हैं। दूरबीन से gall bladder को stone के साथ निकाल लिया जाता है। लेकिन अगर वो stone नीचे आ जाता है CBD में तो फिर उसका इलाज हम दूसरे तरीके से करते हैं और ये इलाज होता है ERCP, एंडोस्कोपिक रेट्रोग्रेड कोलेंजियोपैंक्रियाटोग्राफी। अब ERCP में क्या करते हैं, ये एक तरह का एंडोस्कोपी होता है, मुंह से ही ट्यूब डालते हैं और वहाँ तक ट्यूब ले जाते हैं जहाँ पे CBD होता है और CBD में हम घुसाकर वहाँ से stone को निकालते हैं। अब CBD को छेड़ा नहीं जाता है, CBD को काटा नहीं जाता है, CBD में जो stone है वो पेट से आंतों के थ्रू निकाल लिया जाता है। अब दोस्तों, gall bladder का stone जो है वो क्या करेंगे, अब ERCP एक बार पेशेंट का हो जाता है तो उसके बाद हम लैप्रोस्कोपिक cholecystectomy या फिर gall bladder का जो दूरबीन से ऑपरेशन करते हैं वो हम बाद में कर देते हैं। तो ये प्रोसीजर होता है। अगर आपके CBD में stone है उसके लिए ERCP करते हैं और अगर आपके gall bladder में stone है तो उसके लिए लैप्रोस्कोपिक cholecystectomy करते हैं। दोनों का ट्रीटमेंट अलग-अलग होता है। ऐसा नहीं होता कि लैप्रोस्कोपिक cholecystectomy से ही दूरबीन से gall bladder निकाला तो दूरबीन से ही CBD का stone भी निकाल दो, ऐसा नहीं होता है। अगर CBD में stone है तो उसके लिए हम ERCP करते हैं और अगर gall bladder में stone है तो उसके लिए हम लैप्रोस्कोपिक cholecystectomy करते हैं। दोनों का ऑपरेशन अलग-अलग होना चाहिए, एक ही सिटिंग में ऑपरेशन नहीं होना चाहिए। दोनों के पैसे आपको अलग-अलग देने पड़ेंगे, दोनों के डॉक्टर अलग-अलग हो सकते हैं और दोनों का इलाज भी बिल्कुल अलग-अलग होता है। दोस्तों, stone एक ही है, gall bladder वाला ही stone है जो आके आपके CBD में फंस गया है। अब आपको इलाज दो कराने पड़ेंगे। तो दोस्तों, उम्मीद है video में दी गई जानकारी आपको अच्छी लगी होगी। अच्छी लगी हो तो video लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और video को अधिक से अधिक शेयर कीजिए ताकि सभी को जानकारी मिले। मिलते हैं दोस्तों अगले video में, तब तक के लिए टेक केयर।